एवरीवन, क्या हाल चाल? My name is Nitesh Devnani और Chemistry Educator and Mentor. सभी का स्वागत है बेटा मेरे चैनल पर। और इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आप लोगों को मास्टर क्लास देने वाला हूं physical Chemistry की। बेटा कल एक वीडियो रिलीज करा था जिसमें हम लोगों ने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करी थी कि लास्ट तीन महीनों में हम लोगों को ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कैसे कंप्लीट करनी है। इस पर्टिकुलर वीडियो में बेटा मैं आप लोगों को physical Chemistry बताने वाला हूं कि लास्ट के तीन महीनों में किस तरीके से आप लोगों को पढ़ाई करनी है, क्या क्या बेटा प्रॉब्लम्स आप लोग फेस करते हो, कैसे उन प्रॉब्लम को आप लोगों को टैकल करना है ताकि आप लोग physical Chemistry में पूरे के पूरे मार्क्स हंड्रेड परसेंट मार्क्स स्कोर कर सके। बेटा कितने मार्क्स आते हैं physical Chemistry में? अगेन साठ से सत्तर नंबर। एक बात हमेशा ध्यान रखना, मैं पहले से बोलते हुए आ रहा हूं, मैं आज भी यही बोलूंगा कि बेटा आपका तीन पोर्शन है केमिस्ट्री में, फिजिकल, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक। तीनों पोर्शन को आप लोगों को बराबर वेटेज देनी है। ये बिल्कुल भी नहीं समझना है कि यार physical Chemistry डोमिनेट कर जाएगी, ऑर्गेनिक डोमिनेट कर जाएगी, इनऑर्गेनिक डोमिनेट कर जाएगी। आप लोग ये चीज प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं। ऐसा होता है कि किसी पेपर में फिजिकल ज्यादा आती है, किसी पेपर में ऑर्गेनिक ज्यादा आती है, किसी पेपर में इनऑर्गेनिक ज्यादा आती है, लेकिन बेटा ये हम लोग प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। तो हम लोगों को बेटा इक्वल परसेंटेज देनी है तीनों के तीनों पोर्शन के। तो बेटा साठ से सत्तर नंबर का आपका physical Chemistry का पेपर आएगा, ये आप मानते हुए चलेंगे। समय कितना बचा है बेटा? समय आप लोगों के पास तीन महीने बचे हैं। क्या हम लोग ये साठ से सत्तर नंबर, पूरे हंड्रेड परसेंट नंबर क्या हम लोग स्कोर कर सकते हैं? Is this possible? तो उसका आंसर है हाँ। कैसे करना है वो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले ये देखो कि यार कौन कौन सी प्रॉब्लम्स आप लोग फेस करते हो जब physical Chemistry आप लोग पढ़ते हो, ठीक है। तो बेटा फॉर्मूला एप्लीकेशन, हम लोगों को बच्चों का जो जनरल डाउट होता है वो ये होता है कि सर हमें फॉर्मूला याद है लेकिन उस फॉर्मूले को अप्लाई कैसे करना है ये हमें नहीं आता है। तो फॉर्मूला एप्लीकेशन एक मेजर प्रॉब्लम है बच्चों, जो बच्चे फेस करते हैं। एक है बेटा कैलकुलेशंस। अगर सपोज करो किसी भी चैप्टर में लॉग आ गया, किसी भी चैप्टर में एक ऐसा कांस्टेंट आ गया जिसकी जो बहुत ऊटपटांग सा कांस्टेंट है, तो वहां पे हम लोगों की चीजें बहुत डिफिकल्ट हो जाती है और वहां पे हमारे को प्रॉब्लम आ जाती है, है ना। क्वेश्चन टेक टाइम, बिल्कुल सही बात है। physical Chemistry में बेटा क्या होते हैं, न्यूमेरिकल्स होते हैं। तो जब न्यूमेरिकल्स आते हैं तो आप लोगों का समय लगना एकदम मतलब नेसेसरी है वहां पे। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपको टाइम नहीं लगता, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में टाइम लगता है, लेकिन physical Chemistry के कुछ ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जहां पे आप लोगों को टाइम लगेगा और आपको बेटा वहां पे टाइम इन्वेस्ट करना भी चाहिए। अगर एक क्वेश्चन में आपके दो तीन चार मिनट भी लग रहे हैं लेकिन आपको ये अंदर से कॉन्फिडेंस है कि यस आप उस क्वेश्चन को कर लोगे, तो आपको वो टाइम इन्वेस्ट करना है उस क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन टेक टाइम, ये भी बच्चों का जनरल एक डाउट रहता है। तो ये एक मेन प्रॉब्लम्स हैं जो बच्चा फेस करता है। अब इन मेन प्रॉब्लम्स को हम लोगों को कैसे दूर करना है, क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप लोगों को फॉलो करने हैं। सबसे पहले बेटा फ्लो, आप लोगों का इस टाइम पर क्या फ्लो होना चाहिए पढ़ाई का। सबसे पहला जो चैप्टर आपको करना है वो मोल कॉन्सेप्ट करना है। एक बार आप लोगों ने मोल कॉन्सेप्ट चैप्टर कर दिया, फिर आप लोग एटॉमिक स्ट्रक्चर उठाइए जो इलेवेंथ का टॉपिक है, मोल कॉन्सेप्ट करो, एटॉमिक स्ट्रक्चर करो। एक बार आप लोगों ने ये दो चैप्टर कर लिए, ये दो चैप्टर आपका बेस बना देंगे और उसके बाद बेटा कोई सा भी चैप्टर उठाइए physical Chemistry का, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है।
सबसे पहले क्या करो, मोल कॉन्सेप्ट कर लो, फिर क्या करो, एटॉमिक स्ट्रक्चर कर लो, उसके बाद कोई टेंशन की बात नहीं, कोई सा भी चैप्टर उठाओ physical Chemistry का, आराम से आप लोग करोगे। तो this should be your flow in your last three months. एक बेटा आप लोगों को एक्स्ट्रा कॉपी बनानी है जिसे हम क्या बोलेंगे बेटा, फॉर्मूला बुक, जिसे हम लोग बेटा क्या बोलेंगे, फॉर्मूला बुक, और उसमें सारे के सारे फॉर्मूलाज रहेंगे और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहेंगे। अगर आप लोग मेरे से पढ़ते हो तो हम लोग बेटा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को क्या बोलते हैं, नोटवा बोलते हैं, है ना। बेसिकली वो क्या है, नोट ही है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे आप लोगों को याद रखना होता है। एक लिखने का तरीका है, उसे हम लोग नोटवा लिख देते हैं। तो जितने भी बेटा नोटवा हैं, जितने भी बेटा चैप्टर के फॉर्मूलेज हैं, वो सारे के सारे आप लोगों को एक फॉर्मूला बुक में लिखते हुए रखने हैं और उसको रिविजन करते हुए चलना है। हर वीक उस बुक को रिवाइज करते रहिए, अपने आप आपको फॉर्मूले सारे याद आ जाएंगे, अपने आप जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं सारे आपके दिमाग में सेटल हो जाएंगे। लेकिन वीक में एक बार आपको रिविजन करना है। पीवाईक्यूज करने हैं, बिल्कुल करने हैं। कितने साल के करने हैं, एटलीस्ट ट्वेंटी ईयर्स के आप लोग पीवाईक्यू करो। आप लोग बेटा बीस साल के पीवाईक्यू करते हो ना, देखोगे सारे कॉन्सेप्ट आपके वहां पे वहां पे चेक हो जाएंगे। तो इससे ज्यादा पीवाईक्यूज करने की आप लोगों को नीड नहीं है। अगर आपको लगता है कि यार मेरे पास समय ज्यादा है तो आप लोग लास्ट थर्टी फोर ईयर्स के कर सकते हो, लेकिन बीस साल के भी करोगे तो भी बेटा मजा आ जाएगा। अब एक और कॉमन क्वेश्चन जो बच्चा बोलता है कि सर कितने क्वेश्चन मैं पर चैप्टर करूं, तो बेटा इस टाइम पे जब आप लोगों के पास सिर्फ तीन महीने बचे हैं, physical Chemistry के जो क्वेश्चन हैं वो आपको टाइम भी ज्यादा लेते हैं क्योंकि वहां पे न्यूमेरिकल्स आते हैं, तो आप बेटा पचास क्वेश्चन पर चैप्टर का टारगेट लीजिए। पचास क्वेश्चन बेटा ये हो गए, बीस साल के पीवाईक्यूज करोगे तो यहां से बेटा ट्वेंटी थर्टी क्वेश्चंस आ जाएंगे, फिफ्टी क्वेश्चन ये हो गए, तो टोटल पीवाईक्यूज और डीपीपीज मिला के सेवेंटी एट्टी क्वेश्चंस हो जाएंगे और आपका काम हो जाएगा। टेलीग्राम चैनल अगर आप ज्वाइन करते हैं तो वहां पे बेटा मैं आप लोगों को ये क्वेश्चन बैंक भी प्रोवाइड करा दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, कमेंट सेक्शन में भी दे दूंगा, तो उसे आप लोग ज्वाइन कर लोगे तो वहां पे पीवाईक्यूज भी मिल जाएंगे और आपको चैप्टर वाइज डीपीपीज भी मिलते जाएंगे। And one more most important thing is आपके जो नोट्स हैं बेटा, आप जिस भी टीचर से पढ़ रहे हो, I hope आप लोगों ने एक एक्सपीरियंस्ड टीचर से पढ़ी होंगी, अपनी प्रिपरेशन करी होगी केमिस्ट्री की, है ना। मेरे से पढ़ रहे हो तो मेरे जो नोट्स हैं, किसी और एक्स वाई जेड टीचर से पढ़ रहे हो तो उनके जो नोट्स हैं, उन नोट्स में बेटा टीचर का एक्सपीरियंस होता है। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, सारे जो क्वेश्चन करवा रहे हैं आप लोगों को टीचर आपके नोट्स में, तो आप लोग बेटा वो नोट्स को रिवाइज करते हुए चलिए। ये बेटा खजाना है। आप लोग देखोगे जो neet का पेपर आएगा, केमिस्ट्री का पेपर, physical Chemistry का स्पेशली, काफी ज्यादा वो नोट्स में से ही होगा, तो आप लोगों को बेटा वो नोट्स रिवाइज करते हुए चलने हैं। तो these are the most important point. एक लास्ट पॉइंट बोलूंगा कि बेटा अगर आप लोगों को physical Chemistry मास्टरी करनी है तो एक ही मंत्र है उसका, पी पी पी। क्या है P P P? Practice, practice, practice. आपको सिर्फ क्या करनी है, प्रैक्टिस करते हुए चलनी है, क्वेश्चन उठाने हैं, उनको सॉल्व करते हुए चलना है, और आप देखोगे धीरे धीरे आपकी स्पीड भी बन जाएगी एक्यूरेसी भी बन जाएगी, ठीक है। So this was master class of physical chemistry कि लास्ट तीन महीने में आप लोगों को physical Chemistry किस तरीके से पढ़नी चाहिए। I hope आप लोगों को ये वीडियोस हेल्प कर रहे हैं। कमेंट करके मुझे जरूर बताना और कोई भी डाउट हो कमेंट में लिखिएगा, उस पर आप लोगों को मैं ऐसा छोटा वीडियो बना के सारी चीजें एक्सप्लेन कर दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बहुत अमेजिंग कंटेंट यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा, और share this video with your friends, ठीक है। चलिए अच्छे से पढ़िए, till then take care, have a great day, see you guys, bye bye.